अब आ रहा है तीसरा चरण और वो है मेरुदंड और गर्दन। इनको सहज सीधा कर लें। जैसे ही आप सिद्धासन में बैठेंगे, अर्थात उल्टे पांव के टखने पर जब सीधे पांव का टखना रख देंगे तो अपने आप ही सिद्धासन हो गया और कमर अपने आप ही सीधी हो गई है। मेरुदंड को सीधा रखना माइंड को एक्टिव रखने के लिए सबसे बड़ा रामबाण उपाय है। और ये जो मुद्रा है ज्ञान मुद्रा, आप ऐसे रूटीन में भी आप अपने प्रथम अंगुली से अंगूठे के अग्रभाग को 10 मिनट टच करके बैठ जाएं, कोई भी काम करें केवल टच करके बैठ जाएं, इतने मात्र से आपका माइंड कंट्रोल होना शुरू हो जाएगा। माइंड को एक्टिव रखने के लिए सबसे उत्तम मुद्रा है। एक्यूप्रेशर वाले भी कहते हैं ये माइंड का अग्रभाग है, ये ये अंगूठा क्या है, ये माइंड का अग्रभाग है। तो ये हो गई ध्यान मुद्रा। अब हमने कमर को सीधा कर लिया, गर्दन को सहज सीधा कर लिया। अब हम आ रहे हैं चेहरे पर। ध्यान का अब असली काम जहां होना है होना है माइंड पर। योगाभ्यास करते हैं वो शरीर के लिए होता है, लेकिन मेडिटेशन होता है माइंड के लिए। तो माइंड के लिए जब हम मेडिटेशन की तरफ बढ़ रहे हैं तो अब क्या करना होगा, सबसे पहले अपने माइंड की स्थिति को पॉजिटिव बनाना होगा। पॉजिटिव बनाने के लिए हम क्या करेंगे, ध्यान की अवस्था में आए और अब चेहरे पर मुस्कान लाएं। चेहरे पर मुस्कान आते ही क्या होता है, फेस हमारा पॉजिटिव, फेस पॉजिटिव बन गया, माइंड पॉजिटिव बन गया। इसलिए ध्यान में जब भी प्रवेश करें, न केवल ध्यान में पढ़ना हो तो पढ़ाई, ज्ञान में भी प्रवेश करें तो पहले चेहरे पर मुस्कान जरूर ले आएं। चेहरे पर मुस्कान लाते ही अंदर में अपने आप पॉजिटिविटी का संचार हो जाता है। तो चेहरे पर एक पल की मुस्कान लेकर आए, एक हल्का सा, अंदर में दांत जबड़े खुला रखें, भींच करके ना रखें, टाइट करके ना रखें, बल्कि सहज अंदर से खुला रखें। ये हुई शारीरिक स्थिरता। ये है ध्यान के लिए शारीरिक मुद्रा। जो लोग कुर्सी पर बैठकर ध्यान करते हैं वे इनमें से जितनी चीजों को सहज संभव हो उतनी चीजों को अवश्य अपने ध्यान के साथ जोड़ लें। आपको इससे बेनिफिट मिलेगा, ध्यान करने में आपको अनुकूलता आएगी। अब आते हैं ध्यान विधि की तरफ। शॉर्ट रूप में हम समझ लेते हैं, अपन लोग ध्यान का यहाँ नियमित अभ्यास करते हैं, पर शॉर्ट रूप में समझ लेते हैं। नंबर एक, ध्यान का प्रवेश द्वार।
आती जाती सांस का धैर्यपूर्वक सचेत होकर के अनुभव करना यह ध्यान का प्रवेश द्वार है। ध्यान का प्रवेश द्वार क्या है? आती जाती सांस धारा का पूर्ण सचेतनता के साथ अनुभव करना यह ध्यान का प्रवेश द्वार है। इसलिए संबोधि ध्यान करते समय हम लोग सबसे पहले तीन मिनट तक अपने नासाग्र पर दृष्टि केंद्रित करके अब हम लोग आती जाती सांस का अनुभव करते हैं और सांस को थोड़ा सा धीरे धीरे लंबा खींचना शुरू करते हैं और धीरे धीरे लंबी सांस छोड़ना शुरू करते हैं। प्राणायाम के इस अभ्यास से हमारे मन की चंचलता कम होती है। जैसे झाड़ू लगाने पर कमरा साफ होता है, ऐसे ही धीमी गति की लंबी सांस लेने से हमारे अंतर्मन में संयम अपने आप सधना शुरू होता है। अब हम करते हैं ध्यान का अभ्यास प्रारंभ। ध्यान की अनेक विधियां हैं, अनगिनत विधियां हैं। सभी विधियां अपने आप में उतरने के लिए है, इसलिए ध्यान की हर विधि अपने आप में श्रेष्ठ विधि होती है। ऐसा नहीं कि मेरी विधि अच्छी उसकी विधि खराब, नहीं, सभी विधियां उत्तम होती है। जैसे भोजन करने बैठते हैं, दस तरह की सब्जियां होती है, कौन सी सब्जी अच्छी और कौन सी सब्जी बुरी? सभी सब्जी अच्छी। मिठाई की दुकान पर जाओ, बीस तरह की मिठाइयां सजी हुई है, कौन सी मिठाई अच्छी और कौन सी बुरी? क्या बोलेंगे आप? सभी अच्छी। उसकी दुकान में तो कोई भी मिठाई बची हुई रहती नहीं है। ऐसे ध्यान की भी समस्त विधियां अच्छी और उत्तम ही होती है, बस केवल उसका अभ्यास हमें अपने साथ जोड़ने की जरूरत होती है। इस समय हम लोग संबोधि धाम में ध्यान के जिस विधि का अभ्यास कर रहे हैं वो संबोधि ध्यान के चार चरण हैं और ये है चार चरण। पहला चरण है पिंडस्थ ध्यान, सब बोलो नंबर एक पिंडस्थ ध्यान, नंबर दो पदस्थ ध्यान, नंबर दो पदस्थ ध्यान, नंबर तीन रूपस्थ ध्यान, नंबर तीन रूपस्थ ध्यान और नंबर चार है रूपातीत ध्यान, नंबर चार रूपातीत ध्यान। इस ध्यान का अभ्यास कभी तीर्थंकरों ने भी किया है। यह बहुत सरल ध्यान का प्रारूप है और अत्यंत वैज्ञानिक है। इस एक अभ्यास में बुद्ध की विपश्यना भी समाई हुई है। इस एक अभ्यास में पतंजलि का मंत्र ध्यान भी समाया हुआ है। इस एक अभ्यास में भावातीत ध्यान करने की कला भी इसमें समाहित है। इस एक ध्यान की विधि में विपश्यना की कायानुपश्यना भी इसमें समाहित है और ये ध्यान का प्रारूप है, सीढ़ी है, पिंडस्थ, पदस्थ, रूपस्थ और रूपातीत। इस विधि का जो प्रतीक है, जैसे कमल का फूल नीचे डंडी और ऊपर धीरे धीरे आते आते पूरी खिलावट लेकर के आता है, यही है वह कमल के फूल की डंडी से लेकर सहस्रार प्रदेश अर्थात फूल तक की स्थिति में पहुंचना, यही है वह संबोधि ध्यान। अथवा अब जलती हुई ज्योति को देखिए, जलती हुई ज्योत हमेशा ऊपर की तरफ उठती है, मोमबत्ती की ज्योत हमेशा ऊपर की तरफ उठती है, ऐसे ही हमारी चेतना की प्रकृति भी हमेशा ऊपर की तरफ है। इसलिए हम लोग ध्यान को भी नीचे से ऊपर तक ऊपर उठाकर लाते हैं और ऊपर में फिर सारा काम करते हैं। पेड़ पर आप चढ़ते हैं, सीधा डालियों पर चढ़ते हैं या पहले तने पर चढ़ना शुरू करते हैं? यही है वो ध्यान का अभ्यास जिसमें हम पहले तने पर चढ़ना शुरू करते हैं। हम लोग जैसे ही सचेत श्वास ध्यान करने लगते हैं सचेतन श्वसन धारा पर, तो हमें मानसिक तूफान का सामना करना पड़ता है। पर अगर आपने पिंडस्थ ध्यान पहले कर लिया है, शरीर पर मन को पहले सचेतन कर लिया है, अपनी चेतना को पहले शरीर पर केंद्रित कर लिया है, तो बाहर का भटकाव अपने आप शांत हो जाता है, मन का तूफान अपने आप कम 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 होने लगता है। और फिर सांस पर ध्यान करना थोड़ा कठिन हो सकता है, पर शरीर पर ध्यान करना बहुत आसान है। स्थूल तत्व है ना, तो इस पर ध्यान करना बहुत आसान है। पिंडस्थ ध्यान का उद्देश्य है अस्तित्व बोध, जो है जैसा है उसे जानो। पिंडस्थ ध्यान का उद्देश्य क्या है? सब बोलो, जो है जैसा है उसे धैर्यपूर्वक जानो। कोई आरोपण नहीं है इस समय, कोई भगवान भगवान नहीं चाहिए। जो हूं जैसा हूं अपने आप को धैर्यपूर्वक जान रहा हूं। अंदर हमारे पोटी भी पड़ी है, वो कोई हमारे शरीर से अलग नहीं है, वो भी हमारे शरीर का इस समय हिस्सा है। तो जो है जैसा है, हम त्वचा को भी जान रहे हैं, हम मांसपेशियों का भी अनुभव कर रहे हैं, हम नसों और हड्डियों का भी अनुभव कर रहे हैं, हम इसमें होने वाले स्पंदन और संवेदन का भी अनुभव कर रहे हैं, हम इसकी फीलिंग्स से भी गुजर रहे हैं। जो शरीर में फीलिंग्स हो रही है, जैसे सांसों में उदय और विलय होता है, आती हुई सांस क्या है? उदय। जाती हुई सांस क्या है? सांस का विलय। एक व्यक्ति जन्मा क्या है? ये जीवन का उदय। एक व्यक्ति मरा, ये क्या है? ये जीवन का विलय। सांस आई उदय, सांस गई विलय। ये सारा जीवन चक्र ही तो चल रहा है। धंधा किया, फायदा हुआ कि क्या है? लाभ का उदय। खो बैठे, ये क्या है? विलय। जिस दिन व्यक्ति ये लाभ और ये उदय और विलय के सत्य को समझ लेगा, उस दिन ध्यान का परिणाम उसे अनायास ही प्राप्त हो जाएगा। किसको लेकर के चित्त में उद्वेलन लेकर के आए, यहाँ तो हर चीज़ का कभी उदय होता है और कभी विलय होता है। मैंने कहा ना, ध्यान हर चीज़ को आसान कर देता है। ध्यान हमें ये समझ और अंतर्दृष्टि देता है, और जिसको ये अंतर्दृष्टि है, ये समझ है, ये प्रज्ञा है, उसके लिए सब कुछ आसान है, कहीं कुछ दिक्कत होती नहीं है। भाई कोरोना आया है, आया है, चला जाएगा, जो हो रहा है सो हो रहा है। यहाँ आदमी कोरोना नहीं था तब कौन सा शांति से जी रहा था, तब भी तो हाय हाय चल ही रही थी। अब कोरोना आ गया तो कोरोना की हाय हाय चल रही है, आदमी की तो हाय हाय साथ में लगी हुई रही है। तो फिर क्या है, ये उदय और विलय का क्रम है, जीवन है। प्रभु हमें जीवन दे रहा है तो जीवन का आनंद ले रहे हैं, वो मृत्यु देगा तो मुक्ति का महोत्सव मनाएंगे। दोनों ही चीज़ों में, दोनों ही स्थितियों में अपन तो आनंदित रहेंगे। तो पहला चरण है पिंडस्थ ध्यान। पांव से शुरू करो, एक एक पार्ट के लिए दो दो मिनट निर्धारित कर लो। मान लीजिए अगर अपन तीस मिनट ध्यान कर रहे हैं, केवल तीन मिनट ध्यान करना हो तो केवल आती जाती सांस पर ध्यान करो, केवल दस मिनट ध्यान करना है तो केवल आती जाती सांस पर ध्यान करो। पर आपको लगता है मेरे पास समय है, मैं ध्यान को पूरी गहराई के साथ कर सकता हूं, तुम अभ्यास करके देखो, ये तुम्हें और गहराई देगा। आपकी समझ में, आपकी प्रज्ञा में, आपके बोध में, आपकी मुक्ति में गहराई देगा। जैसे सीधा पांव, अंगूठे से लेकर कुल्हे तक की यात्रा। एक शब्द याद रखो और वो है चींटी की चाल। चींटी कैसे चलती है? घोड़े की तरह। हम्म, गहराई तभी आएगी जब आप चींटी की चाल से चलेंगे, घोड़े की दौड़ से चलेंगे तो मन तो घोड़े की तरह दौड़ ही रहा है। तो हमें इसको संयमित करना है, तो क्या करना है? चींटी की चाल से चलो। चींटी क्या करती है? चलती है, चलती है, फिर कहीं कोई खुशबू आती है फिर रुक जाती है, फिर उधर देखती है, फिर आगे बढ़ना शुरू करती है। बस वही चाल लेते हुए अपने अस्तित्व का बोध प्राप्त करो, अपनी धैर्यपूर्वक अंतर यात्रा करो, नीचे से ऊपर तक गति पकड़ते चले जाओ। बहुत धैर्य, ध्यान के लिए एक ही चीज की जरूरत है, वो है पेशेंस, धीरज। धैर्य अगर है तो ध्यान करना सबसे आसान काम है। तो धैर्यपूर्वक सीधे पांव में दो मिनट, फिर उल्टे पांव में अंगूठे से लेकर कुल्हे तक दो मिनट। कितने मिनट हो गए? चार। अब बैठक, सामने वाले भाग से लेकर कंधे तक, गले तक आओ, गले तक, गर्दन तक दो मिनट। जैसा अनुभव में आ रहा है, जो अनुभव में आ रहा है, ऐसा करने से आपका मन देखो अपने आप संयमित भी होता चला जा रहा है। अंदर से अपने आप मन भी हमारा संयमित होता चला जा रहा है। ध्यान धरो, फिर दो मिनट तक अपने मेरुदंड पर ध्यान धरो। मेरुदंड पर षट चक्र, हमारे षट चक्र के सभी केंद्र हमारे मेरुदंड से जुड़े हुए हैं। तो धैर्यपूर्वक एक एक मणके पर धैर्यपूर्वक ध्यान करो। वहाँ की प्राण ऊर्जा पर ध्यान धरो, वहाँ के फीलिंग्स पर ध्यान धरो, वहाँ के स्पंदन पर ध्यान करो, जो जैसा अनुभव में आ रहा है ध्यान करो। ये हो गए हैं टोटल आठ मिनट। अब दो दो मिनट आओ अपने दोनों हाथों की तरफ, हाथ के इस अंगुली से लेकर कंधे तक धैर्यपूर्वक चींटी की गति से अपनी फीलिंग्स का, अपने ध्यान को केंद्रित करते हुए फीलिंग्स का अनुभव करते चले जाओ। दो मिनट सीधे हाथ और दो मिनट उल्टे हाथ, टोटल कितने हो गए अब? बारह मिनट। अब दो मिनट आओ गर्दन से लेकर सिर तक। अब धैर्यपूर्वक एक एक स्नायु, एक एक अणु, पुद्गल, परमाणु जो हमें अनुभव में आ रहे हैं सबको धैर्यपूर्वक अनुभव करो। ये हुआ पिंडस्थ ध्यान। पग से लेकर सिर तक के अपने समस्त प्रदेशों को धैर्यपूर्वक अनुभव करना, इसी का नाम है कायानुपश्यना, इसी का नाम है पिंडस्थ ध्यान। अंतर मन को संयमित करने के लिए रामबाण दवा है। मेरा दावा है कोई भी व्यक्ति धैर्यपूर्वक ये ध्यान करके देख ले, उसके शरीर के विकार शिथिल होंगे, शरीर के विकारों में कमी आएगी। अभी तो हम विकारी और शिकारी बने हुए हैं, जब तब जहां देखो किसी न किसी पर हम आंख मारते रहते हैं। हम विकारी और शिकारी बने हुए हैं। धैर्यपूर्वक शरीर, शरीर को जानो, शरीर की प्रकृति को जानो, धैर्यपूर्वक अपने मन को इसमें संयमित होने दो, अपने आप शरीर के विकार शिथिल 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 होते चले जाएंगे। साक्षी भाव, दृष्टा भाव, ज्ञाता भाव अपने आप हमारा प्रकट होता चला जाएगा। सेकंड चरण है और वो है अब हो रहा है ध्यान, सारा काम हो रहा है अब उससे जिससे यह शरीर संचालित है, वो है गर्दन से लेकर ऊर्ध्व मस्तिष्क तक, ये सारा हमारा आकाशीय तत्व है। अब हम यहाँ पर ध्यान कर रहे हैं और यहाँ पर ध्यान करने के लिए अब हम सेकंड पद पर आ रहे हैं। ध्यान का दूसरा स्टेप, दूसरा चरण है और वो है पदस्थ ध्यान। पदस्थ ध्यान अर्थात अब हम अपनी सांसों पर ध्यान कर रहे हैं। शांत गति से सांस ले रहे हैं, शांत गति से सांस छोड़ रहे हैं। अपने आप जो मन अभी तक यहाँ से यहाँ तक गति कर रहा था, अब वो अपने आप सूक्ष्म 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 होता चला जा रहा है। जैसे जैसे सूरज की धूप को अगर मैग्नीफाइंग ग्लास में ले लिया जाए तो क्या कर सकता है वो? बोलो बेटा, क्या हो सकता है? हैं? कागज और पुट्ठे में भी आग लगा सकता है। ये सौर ऊर्जा जो पैदा की जाती है क्या है? ये मैग्नीफाइंग ग्लास का काम किया जा रहा है। तो जब हमने भी अपने मन की महान ऊर्जा को, हमारा मन ऊर्जा का सबसे बड़ा स्रोत है, तो उस ऊर्जा को हमने अब क्या कर लिया? सूक्ष्म बनाने का काम शुरू किया है। जैसे दीपक की रोशनी चारों तरफ फैलती है, पर टॉर्च की रोशनी एक तरफ जाती है। हमने अब अपने माइंड को, अपने मन को एक दिशा दे दी है और अब हम आती जाती सांस का धैर्यपूर्वक अनुभव कर रहे हैं। यहाँ पदस्थ ध्यान में हम लोग अब यहाँ से दो क्रिया शुरू होती है। आप चाहें आत्म ध्यान की तरफ बढ़ सकते हैं, आप चाहे परमात्मा ध्यान की तरफ बढ़ सकते हैं। जिन लोगों को सुबह ध्यान करना है वे पदस्थ ध्यान में सांस के साथ मंत्र को जोड़ें और शाम को जब ध्यान करें तो किसी भी मंत्र की जरूरत नहीं है, केवल अपनी सांसों पर सूक्ष्म अति सूक्ष्म होते चले जाएं। सुबह का समय मन के रूपांतरण का समय है, इसलिए हम लोग मंत्र का उपयोग कर सकते हैं। मंत्र बहुतेरे हैं। श्री प्रभु शरणम, ओम नमः, ओम अरहम, सोहम। मंत्र वो जो हमें ध्यान में गहराई दे, जिसको अपना करके हमारे मन का रूपांतरण घटित हो सकता है। तो आप आराम से श्री प्रभु शरणम, तो प्रभु की शरणागति मिल जाती है। हम मन को अब सूक्ष्म बना रहे हैं। ये तभी करना है जब मन में चंचलताएं ज़्यादा हो, वरना केवल सांसों पर शांत और सूक्ष्म होते जाओ। अब ज्यों ज्यों सांसों में हम सूक्ष्म होते जा रहे हैं, अब हम देह भाव से ऊपर उठ रहे हैं। देह पिंड का प्रभाव हम अब हम पर नहीं पड़ रहा है। अब सांसें सूक्ष्म हो रही है और जैसे ही जब लगे अब मेरे भीतर बहुत निर्मल स्थिति घटित होने लग गई है। ध्यान रखो, निर्मल स्थिति का नाम ही ध्यान है। निर्मल स्थिति घटित होने लग गई है, तब आ जाओ अपने ज्ञान केंद्र पर और धैर्यपूर्वक यह जानो मैं शक्तिशाली आत्मा हूँ। और धैर्यपूर्वक पाँच मिनट तक इस केंद्र पर केवल शांत मौन भाव से देखो, गहरे होते जाओ, लीन होते जाओ। कोई दबाव नहीं देना है, कोई जोर नहीं देना है, बस केवल क्या करना है अपने आप को? फोकस, फोकस, फोकस। केवल आत्मशक्ति को फोकस बनाते हुए पाँच मिनट तक ध्यान करो। और इस ध्यान का प्रभाव क्या होगा? बच्चों के लिए तो ये जबरदस्त काम करेगा, युवाओं के लिए जबरदस्त काम करेगा ये। यहां पर ध्यान करने से होगा क्या? यहां पर ध्यान करने से हमारी प्रज्ञा जागृत होगी, ज्ञान दृष्टि हमारी जागृत होगी, हमारे अज्ञान का नाश होगा। यहां पर जो भी व्यक्ति दुनिया में ध्यान करेगा, मेरा दावा है यहां पर रूपस्थ ध्यान करने से, यहां पर आत्म तत्व का ध्यान करने से उसकी प्रज्ञा के द्वार खुलते हैं, अज्ञान का नाश होता है, ज्ञान दृष्टि का उदय होता है, बुद्धि उसकी तेजस्वी बनती है और भीतर के जो भी अंतराय है अपने आप शिथिल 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 होते हैं। अगर आप शाम के समय ध्यान करते हैं तो भले ही पिंडस्थ ध्यान मत कीजिए, आप त्राटक ध्यान कर लीजिए। सामने अपने आंखों के लेवल पर एक दीपक की लौ, मोमबत्ती की लौ लगभग ढाई से तीन फुट की दूरी पर जला करके बैठिए, उसे धैर्यपूर्वक दस मिनट तक देखिए। जो समय हमने पिंडस्थ ध्यान के लिए लगाया, अगर वही समय हम जलती हुई ज्योति को देखने में लगा देते हैं, आपका ये भाग एक्टिव होना शुरू हो जाएगा। अपने आप मन की चंचलताएं खत्म होनी शुरू हो जाएगी। आप उसी समय केवल विदिन बीस मिनट में आप पाएंगे, हाँ यार ध्यान कुछ करता तो है, ध्यान हमें कुछ देता तो है। केवल बीस मिनट में ही आपको त्राटक ध्यान करने पर पता चलेगा। ध्यान के सैकड़ों रूप हैं, केवल अपने आप को उसके प्रति जोड़ने की जरूरत है। जैसे पढ़ाइयाँ, जैसे L L B, C A, M B A, सैकड़ों तरह की पढ़ाइयाँ हैं, वैसे ध्यान की भी सैकड़ों तरह की विधियां हैं। ये ज़बरदस्त समाधान देता है, ये ज़बरदस्त परिणाम देता है। तो ये है रूपस्थ ध्यान। और चौथा ध्यान है रूपातीत ध्यान। गर्दन को हल्का सा ऊपर करो, ब्रह्मांडीय ऊर्जा के साथ, कॉस्मिक एनर्जी के साथ, वह जो अनंत सिद्ध शिला है अर्थात बैकुंठ धाम है, वहाँ पर अब हमने अपने आप को जोड़ लिया है। तो सारा विश्व ऊर्जा से भरा हुआ है, सारा ब्रह्मांड एनर्जी से भरा हुआ है। और अब हमने केवल तीन से पाँच मिनट के लिए उस ब्रह्मांडीय ऊर्जा के साथ जोड़ लिया। अपने आप वो ऊर्जा हमारे साथ जुड़ेगी और हम उस ऊर्जा के साथ जुड़ेंगे। और ऐसा करने से ही हमारी सामान्य शक्तियां भी असामान्य श्रेणी में होती चली जाएगी। ऐसा करने से हमारी शक्ति का लेवल बढ़ेगा। जैसे बैटरी को चार्ज करो तो उसका लेवल बढ़ जाता है, ऐसे ही रूपातीत ध्यान करो, भावातीत ध्यान करो तो उससे हमारी ऊर्जा का लेवल बढ़ जाता है।